दोस्तों, महंगी गाड़ी लेना सबका एक सबना होता है मगर अगर मैं आपको बोलू कि मैं आपको आल्टो 19 लाख में बेचने को तयार हूँ तो क्या आप लोगे? नहीं ना बस आज की इस वीडियो में हम आपको भारत में बिखने वाली कुछ गाड़ियों के प्राइस फॉरण के प्राइस से कंपेर करके दिखाएंगा अगर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों सबसे पहली गाड़ी जिसकी हम बात करने वाले हैं वो है फॉर्चुनर सबसे ज़ादा बिखने वाली मिड साइज SUV है जिसकी कीमत भारत में 38.5 लाग टॉप मॉडल के लिए है पर अगर आप यही फॉर्चुनर दुबई में लेने जाओगे तो आपको यह 32 लाग में ही मिल जाएगा पर क्या आपको पता है अगर आप नेपाल में इसी फॉर्चुनर को लेने जाओगे तो आपको इसका कितना दाम चुपाना पड़ेगा आपको इसके पूरे एक क्रोड बहत्तर लाग अचास यहार दुपए देने पड़ेगे इतने में तो इंडिया में कुई अची सी फ्रॉपटी ही आजाती है जितने में नेपाल के लोग फॉर्चुनर के मालिक पनते हैं दोस्तों अगली गारी जिसकी हम बात करने जा रहे हैं वो भी इंडिया की सरकों पे बहुत जादा देखी जाती है जी हाँ दोस्तों मैं औल्टो की ही बात करना हूँ इंडिया में इसकी कीमत 3-4 लाग है और यहीं दुबई में 2-3.5 लाग है मगर नेपाल में इसकी कीमत 19-23 लाग वहे रखी गई है मतलब कहीं 6-7 गुना जादा दोस्तों अगली गाड़ी जो है उससे मोट लाइक SUV का किताब भी दिया जा चुका है जिसका नाम है क्रेटा दोस्तों क्रेटा की इंडियन मार्केट में प्राइस 1.5 लाग टॉप मॉडल के लिए है और वहीं 1.5 लाग दुबई में रखी गई है मगर नेपाल में इसी गाड़ी के लिए आपको 66 लाग रुपई तक चुकाने पढ़ सकते हैं ये तो बहुत जादा है तो दोस्तों अब थोड़ी महंगी गाड़ी के बारे में बात करते हैं तो अब बात करते हैं मर्सेडी की C-Class मर्सेडी C-Class इंडिया में 52 लाग की टॉप मॉडल पढ़ती है और दुबई में यहीं आपको काफी सस्ती बढ़ जाती है ये दुबई में आपको 30 लाग में टॉप मॉडल मिल जाएगी और इसी गाड़ी को अगर आप नेपाल में लेने जाओगे आपको धाई करोड 2.5 करोड तक चुखाने पड़ सकते हैं जो की जरूरत से बहुत जादा वाला था क्योंकि धाई करोड में एक इनसान ना जाने कहां से कहां पहुंचाता है तो जो अब हमारी आगनी गाड़ी है वो है इनोबा दोस्तों इनोबा इंडिया में 25 लाग की टॉप मॉडल मिलती है और दुबई में यही गाड़ी 21 लाग की है अगर नेपाल में वही इसकी कीमत 99,50,000 है 89,50,000 है मतलब अगर आपको गाड़ी का शौंक है और आप नेपाल में रहते हो तो आपको यह काफी भारी पढ़ सकता है तो दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तूसे लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद